दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे आप ऑटो स्वीप फैसिलिटी का यूज करके आप अपने saving account या current account पर जो है एफ डी जितना जितना आपको फिक्स डिपॉजिट में इंटरेस्ट मिलता है, ब्याज मिलता है, उतना आप अपने नॉर्मल एक saving account में अर्न कर पाएंगे। सबसे पहले हम यहां पर एक एग्जांपल समझते हैं ताकि आपको समझ में आए कि ऑटो स्वीप फैसिलिटी का कितना ज्यादा फायदा आपको मिलने वाला है। नॉर्मली मान के चले कि आपके सेविंग खाते में पचास हजार रुपए का बैलेंस है और उसको आप एक साल के लिए ऐसे अपने अकाउंट में जमा कर देते हैं, तो उस पर आपको normally guys two point seven percent दो दशमलव सात परसेंट का ब्याज देता है बैंक, जो अभी हाल ही में इंटरेस्ट रेट चल रहा है। यानी कि पचास हजार पर मात्र तेरह सौ पचास रुपए आपको जो है एक साल का ब्याज मिलता है। लेकिन दोस्तों अगर हम अपने अकाउंट पर ऑटो स्वीप फैसिलिटी को इनेबल कर देते हैं, एक्टिवेट कर देते हैं, तो सीधा सीधा हमें यहाँ पर सेवन परसेंट का जो हमें एक एफ डी का इंटरेस्ट मिलता है, उसी तरीके से हमें ज्यादा और हाई इंटरेस्ट मिलता है। यानी कि अगर आप पचास हजार जमा कर रहे हैं तो उस पर आपको सीधा सीधा पैंतीस सौ रुपए का इंटरेस्ट मिलेगा। अब आप सोच सकते हैं कि मात्र हमें जो है तेरह सौ पचास रुपए का इंटरेस्ट मिला हमारे saving account पे, लेकिन अगर हम ऑटो स्वीप फैसिलिटी अपने अकाउंट में इनेबल कर देते हैं तो सीधा सीधा हमें दुगना से ढाई गुना इंटरेस्ट मिलता है, जो कि पूरा का पूरा पैंतीस सौ रुपए था। साथ ही साथ में आपको पता होना चाहिए कि current account पे हमें जो है बिल्कुल भी कोई भी इंटरेस्ट नहीं मिलता है, लेकिन ऑटो स्वीप फैसिलिटी के बाद जो है हमारे current account पे भी हमें अच्छा खासा जो है इंटरेस्ट ब्याज मिल जाता है। अब बात करते हैं कि ऑटो स्वीप फैसिलिटी कैसे काम करता है। यहां पर मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल बताता हूं। मान के चले कि आपके बैंक खाते में पचास हजार रुपए का बैलेंस है और आप चाहते हैं कि आपको नॉर्मली दस हजार रुपए की जरूरत पड़ती रहती है, तो जिसको आप सेट करना चाहते हैं कि दस हजार रुपए मेरे अकाउंट में होने चाहिए और एक ये थ्रेशोल्ड लिमिट जिसको कहते हैं, और इसके ऊपर जितना भी बैलेंस रहेगा वो मेरा डायरेक्टली ऑटो स्वीप अकाउंट में चला जाएगा, जो एफ डी अकाउंट होता है, और वहां पर वो अमाउंट जो है उस पर मुझे ज्यादा इंटरेस्ट मिलेगा। नॉर्मली जो हमारा दस हजार रुपये अमाउंट रहेगा अकाउंट में, उस पर हमें एक नॉर्मल saving account का जो इंटरेस्ट होता है वो मिलेगा टू पॉइंट सेवन परसेंट, और जो हमारा ऑटो स्वीप में चला जाएगा उस पर मिलेगा हमें सेवन परसेंट का, यानी कि चालीस हजार पर हमें सात परसेंट का इंटरेस्ट मिलने वाला है। अब यहां पर ऑटो स्वीप फैसिलिटी भी दो टाइप्स की होती है। सबसे पहली गाइस ये है कि जैसे मैंने आपको बताया था कि जो आपने थ्रेशोल्ड लिमिट एक सेट कर रखी है दस हजार रुपए की, उसके ऊपर जो भी आपका अमाउंट आता रहेगा, मान के चले कि आपका एक चालीस हजार का तो बना ही था पहले यहां पर ऑटो स्वीप एफ डी, उसके अलावा मान के चले कि आपके फ्रेंड ने आपको बीस हजार रुपए ट्रांसफर करा तो उसका भी ऑटोमेटिकली यहां पर जो है आपका जो है एक एफ डी बन जाएगा ऑटो स्वीप में। लेकिन गाइज अगर आप चाहते हैं, दूसरा तरीका यहां पर यह कि अगर आप चाहते हैं कि आपको एक फिक्स अमाउंट का जो है ऑटो स्वीप करवाना है, जैसे मैं कुछ दिन पहले गया था अपने बैंक में, जो H D F C bank का अकाउंट है मेरा, मैंने उनको कहा था कि मेरा बीस हजार का जो अमाउंट है उसका मुझे ऑटो स्वीप में रखना है, बाकी मुझे यहाँ पर जो है ऑटोमेटिकली यहाँ पर जो है एफ डी बनती रहती है हमारा ऑटो स्वीप का, वो मुझे नहीं करना है। तो ब्रांच जाकर मैंने इजीली यहाँ पर बीस हजार की जो है ऑटो स्वीप में डाल दिया है। अगर मुझे कभी जरूरत पड़ती है अमाउंट की तो वो ऑटोमेटिकली वहां से आ जाएंगे। मान के चले एग्जाम्पल के लिए कि मैंने किसी को पंद्रह हजार रुपए देने हैं और मेरे अकाउंट में पांच हजार ही बैलेंस है, तो अब होगा क्या गाइस कि उसमें से पांच हजार मेरे अकाउंट से चला जाएगा और जो बाकी दस हजार का बैलेंस जो मेरे एफ डी अकाउंट में था, यानी कि ऑटो स्वीप बैलेंस में था, वो वहां से निकल जाएगा और ऑटोमेटिकली उसके थ्रू हम पेमेंट कर पाएंगे। और सबसे अच्छी बात गाइज ये कि यहाँ पर ना कोई लिमिट नहीं है। नॉर्मली जब हम एफ डी करवाते हैं तो वहां पर एक लिमिट होती है कि एक साल, दो साल, पाँच साल के लिए आपको एफ डी करनी है, तभी आप उसको विड्रॉल कर पाएंगे, वरना आपको बहुत ज़्यादा आपको यहाँ पर जो है पेनल्टी पे करनी पड़ती है। तो ऑटो स्वीप बिल्कुल फ्लेक्सिबल है, तो यहाँ पर बहुत ही कमाल की चीज़ है। अब बात करते हैं कि ऑटो स्वीप फैसिलिटी को आपको कैसे अपने अकाउंट के ऊपर इनेबल करना है। दो तरीके से आप यहाँ पर इनेबल कर सकते हैं। सबसे पहला तरीका है ऑनलाइन, जो कि मैं आपको अभी दिखाऊंगा, और दूसरा तरीका है कि आप अपनी होम ब्रांच में जाएंगे, वहां से भी आप जो है ऑटो स्वीप फैसिलिटी को इनेबल करवा सकते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों ज्यादातर बैंक ऐसे होते हैं जो अपने कस्टमर को इस बारे में बिल्कुल भी जानकारी नहीं देते हैं, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है पर्सनली, क्योंकि यहाँ पर ज्यादा इंटरेस्ट पे करना पड़ता है कस्टमर को बैंक के थ्रू, तो इसीलिए बैंक भी, बहुत सारे बैंक जो है अपने कस्टमर को इस बारे में बताते ही नहीं है। तो चलिए यहाँ पर मैं आपको एग्जाम्पल बता रहा हूँ एस बी आई बैंक का, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का। हो सकता है आपका दूसरे बैंक में अकाउंट है तो आप अपने बैंक की नेट बैंकिंग को ओपन कर लीजिएगा, लेकिन एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको दिखा रहा हूँ।
यहाँ पर दोस्तों हम एस बी आई का एग्जांपल ले रहे हैं, तो याद रखना है आपको कि एस बी आई की जो योनो ऐप है उसमें ये फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है, तो आपको नेट बैंकिंग ओपन करना होगा। इसके लिए आपको क्रोम ब्राउजर ओपन करना है। आप सर्च करेंगे ऑनलाइन एस बी आई और जो पहली वेबसाइट है इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप पर्सनल बैंकिंग के नीचे लॉगिन पर क्लिक कर देंगे। दोबारा से कंटिन्यू टू लॉगिन, उसके बाद यहाँ पर अपना यूज़र नेम पासवर्ड एंटर कर लेंगे और इस कैप्चा को एंटर करके लॉगिन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओ टी पी आएगा, वन टाइम पासवर्ड, उसको आप फिलअप करेंगे और यहाँ पर सबमिट कर देंगे। अब आपका अकाउंट यहाँ पर जो है लॉगिन हो जाएगा। अब आपको गाइज यहाँ पर डिपॉजिट एंड इन्वेस्टमेंट का एक ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है और यहाँ पर आपको नजर आएगा डिपॉजिट का एक दोबारा से ऑप्शन, तो आपको दोबारा क्लिक करना है। यहाँ पर आपको auto sweep facility grow your money पर आपको क्लिक कर लेना है। दोबारा से आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी आएगा, वन टाइम पासवर्ड दोबारा से फिलअप करेंगे और कंफर्म पर क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों ऑटो स्वीप फैसिलिटी का आपको यहाँ पर ऑप्शंस मिल जाएगा। अब यहाँ पर आपको सबसे पहले सेलेक्ट करना होगा कि जो स्वीप सर्कल यहाँ पर है वो आपको कैसे सेलेक्ट करना है। आप चाहते हैं कि मंथली करें या वीकली करें, ऑटोमेटिकली सर्कल चलता है। तो जैसे मान के चलो कि हमें मंथली करना है कि मंथ में जो भी हमारा अकाउंट का बैलेंस रहेगा उसके हिसाब से ऑटोमेटिकली हमारा एक जो है auto sweep F D generate हो जाएगा। यहाँ पर आपको स्टार्ट डेट डालनी है, तो आप एक दिन के बाद की यहाँ पर डेट को एंटर कर लीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर जो है थ्रेश होल्ड अमाउंट नज़र आता है, तो याद रखिएगा मिनिमम यहाँ पर एस बी आई की एक कंडीशंस है कि मिनिमम आपको थ्रेश होल्ड अमाउंट यहाँ पर पैंतीस हज़ार रुपये होना चाहिए। तो यहाँ पर आप पैंतीस हज़ार या उससे ज़्यादा का अमाउंट अगर आपके अकाउंट में है तो आपको एंटर करना है, कम है तो आप ये चीज़ें नहीं कर पाएंगे। इसके अलावा यहाँ पर जो है रिजल्टेंट बैलेंस यहाँ पर आपको नज़र आएगा, तो यहाँ पर भी आपको मिनिमम जो है पच्चीस हज़ार होना चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना है। और मैक्सिमम कितना भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। फॉर एग्जाम्पल मान के चले कि यहाँ पर थ्रेशोल्ड अमाउंट यहाँ पर मिनिमम पैंतीस हज़ार कंडीशंस है, लेकिन हम यहाँ पर जो है मान के चले कि पचास हज़ार रुपये एंटर कर लेते हैं।
अब गाइज यहाँ पर हमने मैक्सिमम पचास हज़ार कर लिया है। अब यहाँ पर जो रिजल्टेंट बैलेंस है इसमें हमें जो है मिनिमम कितना लेना था, पच्चीस हज़ार रुपये या उससे ज़्यादा। तो मान के चलिए कि हमें इसमें थर्टी थाउजेंड ले रहे हैं, ठीक है, एग्जाम्पल बता रहा हूँ मैं आपको। तो अभी इन दोनों के बीच में कितना गैप आ रहा है, बीस हज़ार रुपये का, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर हमारा बीस हज़ार रुपये की एक जो है नई एक एफ डी बन जाएगा। और एक बात आपको ध्यान रखना है, जब आप फर्स्ट टाइम यहाँ पर जो है यहाँ पर ऑटो स्वीप जो है एफ डी करवाते हैं तो मिनिमम आपका जो है टेन थाउजेंड का फर्स्ट टाइम में यहाँ पर आपका जो है ये आपका एफ डी बनेगा, इस बात का आपको ध्यान रखना है। सेकंड टाइम से यहाँ पर ऑटोमेटिकली एक हज़ार या एक हज़ार से ज़्यादा जितना आपका बैलेंस रहेगा अकाउंट में, जितना भी आपका आता रहेगा, ऑटोमेटिकली यहाँ पर जो आपका ऑटो स्वाइप जो है यहाँ पर एफ डी बनता रहेगा। तो फिलहाल जैसे मैंने यहाँ पर अमाउंट एंटर किया है, आप अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर लेना। उसके बाद हम कर लेते हैं यहाँ पर क्लिक सबमिट के ऊपर। अब आपके सामने यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा, your account has been successfully converted from S B to S B plus category. यानी कि गाइज एस बी आई से जो आपका नॉर्मल एक अकाउंट था वो एस बी प्लस अकाउंट में आपका चला गया है, आपका अकाउंट अपग्रेड हो गया है। अब यहाँ पर जो है minimum balance twenty five thousand होता है, लेकिन आपको घबराना बिल्कुल नहीं है। मान के चले कि आपका बैलेंस अगर कम भी हो जाता है तो ऑटोमेटिकली होगा क्या कि जो भी आपकी एफ डी होगी ना, जो ऑटो स्वाइप एफ डी होगी, ऑटोमेटिकली वहाँ से बैलेंस आपके अकाउंट में आ जाएगा और आपका अकाउंट जो है बैलेंस मेंटेन भी होता रहेगा। तो इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से एस बी आई में ऑटो स्वीप फैसिलिटी का यूज़ कर पाएंगे।